गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा SSC GD 2022-23 का टेस्ट सीरीज नंबर 65 है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान के जीके व जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों यह सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी जीडी एग्जाम 2022-23 के सिलेबस के संभावित प्रश्नों पर बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022-23 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 65 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं। हमें बताना दोस्तों कि अम्ल वर्षा के लिए कौन कौन सी गैसें उत्तरदायी होती हैं। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं नाइट्रोजन का ऑक्साइड व सल्फर का ऑक्साइड, यानी हमारा सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, ये और बी दोनों। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं नाइट्रोजन का ऑक्साइड व सल्फर का ऑक्साइड। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। दो नंबर क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, वाष्पीकरण की दर प्रभावित होती है। हम दोस्तों आप लोग जानते हैं वाष्पीकरण, जल का वाष्प में बदलना वाष्पीकरण कहलाता है। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि ये दर प्रभावित होती है, इन, यानी इनके कौन कौन से फैक्टर हैं, कारक क्या हैं। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, तेज हवा से भी वाष्पीकरण की दर प्रभावित होती है, तापमान से भी होती है, आर्द्रता से भी होती है। तो सही आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। वाष्पीकरण की दर प्रभावित होती है तेज हवा से, तापमान से और आर्द्रता से भी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को। तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वायु प्रदूषण में सर्वाधिक हानिकारक गैसें हैं। हमें बताना दोस्तों कि कौन सी गैस है जो वायु प्रदूषण में सर्वाधिक हानिकारक होती है। बार बार पढ़ते चलिए यहाँ दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमारा सही आंसर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड दोस्तों वायु प्रदूषण के लिए सर्वाधिक हानिकारक मानी जाती है। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, जीवों की संरचनात्मक इकाई है। तो जीवों की संरचनात्मक इकाई क्या है दोस्तों? कोशिका, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। जनरल साइंस के दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से संभावित प्रश्नों पे बनाई गई टेस्ट सीरीज है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को। फाइव नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में रुधिर की मात्रा कितनी होती है, ये हमें बताना क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, मानव शरीर में रुधिर की मात्रा होती है भार का, यानी उसके शरीर के वजन का सात से आठ प्रतिशत। कितना? सात से आठ प्रतिशत। थोड़ा सा और इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों ताकि ये क्वेश्चन हमारा पूरी तरह से क्लियर हो सके। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण नोट है हमारा। दोस्तों मानव शरीर में रुधिर की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात से आठ प्रतिशत होती है, जो कि हमारा आंसर है।
अतः एक सत्तर किलोग्राम के मानव शरीर में आवश्यक पाँच से छः लीटर रुधिर होता है। दोस्तों उसके वजन का यानी उसके शरीर के भार का सात से आठ प्रतिशत रक्त होता है। अगर एक व्यक्ति सत्तर किलोग्राम का यानी सत्तर किलो उसकी वजनाई है तो उसके शरीर में लगभग पाँच से छः लीटर रक्त पाया जाता है। ध्यान से दोस्तों, लीटर में दिया जाएगा तो आप पाँच से छः लगभग करेंगे और उसके बाद दोस्तों परसेंटेज में दिया जाएगा तो सात से आठ परसेंट। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन है दोस्तों, बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई थी, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर सिक्स में। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन इसकी स्थापना कब हुई थी, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो कब हुई थी, चौबीस अक्टूबर 1945 को, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों बार बार, एक हाइड्रोजन बम, एक परमाणु बम। तो परमाणु बम का सिद्धांत आधारित होता है नाभिकीय विखंडन पर। वहीं अगर हाइड्रोजन बम की बात की जाए तो हमारा आंसर आएगा नाभिकीय संलयन पर। नेक्स्ट देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, कौन सा तत्व दोस्तों जो पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, ऑक्सीजन, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। वहीं अगर वायुमंडल की बात की जाए तो हमारा आंसर होगा नाइट्रोजन। नेक्स्ट देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन, वायुयान की ट्यूबों में कौन सी गैस भरी होती है, ये हमें बताना है दस नंबर क्वेश्चन में। तो कौन सी गैस भरी होती है, हीलियम, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा, जो कि वायुयान की ट्यूबों में भरी होती है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, किसी खाद्य श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, तो प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं दोस्तों, उत्पादक दिया गया है शाकाहारी, मांसाहारी, अपघटक। हमें प्राथमिक उपभोक्ता बताना है। उत्पादक तो वो होते हैं दोस्तों जिन्हें हम लोग स्वपोषी कहते हैं, यानी कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जिसमें हरे पेड़ पौधे आते हैं जो सूर्य के प्रकाश के द्वारा यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उसके बाद दोस्तों इनको गाय हो गया, हिरण हो गया, ये सारी चीजें दोस्तों हरे पेड़ पौधों की पत्तियों को खाते हैं, जो कि प्राथ-, जो कि प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं और ये शाकाहारी होते हैं। हमारा आंसर आ चुका है। और उनको खाने वाला चीता, उसे हम लोग द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता कहते हैं, जो कि मांसाहारी होते हैं। उसके बाद दोस्तों सर्वाहारी अपघटक आप लोग पढ़ते ही हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा, किसी खास श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं, शाकाहारी होते हैं, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जो कि टेस्ट सीरीज का दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा।
क्वेश्चन है दोस्तों, धान में खैरा रोग बार बार पूछा गया दोस्तों, धान में खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो हमारा सही आंसर होगा जस्ते की कमी के कारण, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा, धान में खैरा रोग जस्ता की कमी के कारण होता है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किया है। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.